वाई, क्यों आपको ये पूरा वीडियो देखना चाहिए? क्योंकि आपको इस वीडियो से help मिलेगी कि आप कैसे yoga poses, meditation and diet and nutrition का ध्यान रखके आप PCOS, polycystic ovary syndrome में relieve उपा सकते हों So, meditation से आपको कैसे help मिलेगी? Meditation करने से आपका stress level कम होगा और आपकी body में जो hormonal imbalance हुआ है वो ठीक होगा Meditation करने के लिए आप कोई भी comfortable position में बैठ सकते हो जैसे कि padmasan और अगर आप padmasan नहीं कर सकते तो आप normal palathy position में बैठ के भी meditation कर सकते हो और try कीजिए कि आप अपने breathing पे focus करिए और mindful meditation कीजिए अगर आपको mindful meditation सीखना है तो आप google या youtube में search कर सकते हो और सीख सकते हो और अगर आप हम से सीखना चाहते हो तो हमें comment box में जरूर बताना हम उसके उपर detail video बनाएंगे अब हम आपको कुछ yoga pose सिखाएंगे जिससे आपके pelvic floor के organ को massage मिलेगी और वो stimulate होंगे जिससे वो better function कर पाएंगे और आपको PCOS में relief मिलेगा तो चलिए सुरू करते हैं क्यूंकि yoga से सब होगा उसके लिए आपको दोनों legs को सीधे लंबा के बैठना है उसके बाद दोनों legs को आपको इस तरह से मोड़ना है आपके pubic reason के पास में दोनों आपकी हील टच होनी जरूरी है और आपके दोनों हाथ के पंजे आपके दोनों knees के उपर आने चाहिए और उसको आपको प्रेस करना है और यही position में आपकी नजर नीचे की तरफ रखनी है और यह position आपको hold करके रखना है और आपकी spine straight रहनी चाहिए इस position के बाद आपको अपने दोनों हाथ से आपके दोनों पैर के पंजे को पकड़ना है उसके बाद आपको butterfly करना है और आपको यह आसन डिटेल्स में सिखना है तो आप उपर आई बटन में क्लिक केजिए उसके लिए आपको वजरासन में बैठना है और वजरासन में बैठके उपर होके आपको अपने दोनों हाथ के पंजे को जमीन की और रखना है उसके लिए आपको दोनों हाथ को उपर ले जाना है और आपको सांस बहार निकालके नीचे के और जुकना है उसके लिए आपको अपने दोनों हाथ को चेस के बाजुमें रखना है सांस लेके आपको अपने बोड़ी को उपर उठाना है अपने दोनों हाथ से आपको अपने दोनों एंकल को होल करना है और सांस लेके आपको अपने बोड़ी को उपर की वार लिप करना है हाँ, I am Dr. Janmishukla, I am a physiotherapist and also diet and nutritionist मैं आज आपको PCOD और PCOS वही की चीज़ है Polycystic Ovarian disease या आप कह सकते हो Polycystic Ovarian syndrome तो उसके डायेट के बारे में मैं आपको बताना चाहती हूं जनरली सब exercise और वह तो आपको suggest करेंगे ही लेकिन सबसे बड़ी mistake जो लोग करते हैं वो है not taking a proper diet तो आप अगर अपनी डायेट में थोड़े से changes कर दे especially जब आपको PMS के symptoms आते हो you know they have irregular periods, right? तो आपको जब PMS के syndrome आ रहा हो उस time जो 10 days का period होता है या you can say 15 days और 1 week तो उसमें आप ये डायेट के changes डाल सकते हो तो उसमें आप सबसे पहले हम बात करेंगे PULSES की PULSES में बहुत सारे PULSES होते हैं मूं, चनाद, तूर, अरहर, उडद, फिर चॉली आप बहुत सारे PULSES हैं आप उसको अपने डायेट में एड़ कीचें अब PULSES को कैसे एड़ करना हैं तो जैसे आपने मूं का कुछ लिक्वीडी बनाया है मूं दाल का यू कन, what you can do is eat it with rice and curd you can have it for dinner or lunch तो rice and curd के साथ खाने से आपको जो appetite lose होने के problem रहती है loss of appetite बहुत जादा हो जाता है bloating सी feel होती है पूख लगती है लेकिं मुझ खाया नहीं जाता वैसा होता है तो उसके लिए आप कर सते हो rice and curd और उसमें आप कोई भी PULSES का मैं मूं जादा सजेस्ट करती हो लोगों को क्योंकि वो जेनरली सबके घर में बनता है लेकिन आप कोई भी PULSES का बना कर उसमें डालके खाएंगे तो आपको ये loss of appetite की जो दिकत है वो दूर हो सकती है और जनरली जब हमें PMS होता है PCOD वालों को specially तब कुछ fried चीज़े खाने की मन करता है जैसे वेफर्स हो या फिर burgers हो So you can avoid that actually कि उतना healthy नहीं है और आपके body के लिए या जतना नहीं है तो आप क्या कर सकते हो आप पल्सीस के भजिया बना सकते हो right mung dal ki bhajiya फिर उडद daal ki bhajiya उसे पापड खा सकते हो मुउभ daal का पापड आपको जबी भी fried चीज़े खाना पसंद आपको अच्छा लगे या इसा लगे और फाइबर मिलेगा और वो हेल्दी भी है आपके बोड़ी के लिए और फ्राइड का फ्राइड भी हो जाएगा उसे वेड गेंड भी जादा नहीं होगा अब हम नेक्स अभी बात करेंगे अब मिलेट्स कि आपको मतलब क्या खाना चाहिए जैसे बाजरा है फिर नाचनी है यह सब आपको जादा हेल्प करेंगा पीसी ओडी के लिए स्पेशली राजगीरा आपको पता होगा जरली हम फास्टिंग में खाते हैं फास्टिंग में र नाचनी उसकी रोटी जादा प्रिफर करनी चाहिए उसके उसे बलड सर्कुलेशन भी अच्छा रहेगा और आपको जो इरिटेशन होता है इरिटेबिलिटी होती है वो कम हो जाएगी अभी हमात करेंगे फ्रूट्स की एस्पेशली फ्रूट्स और वेजिटेबल्स तो ब सिर्फ PCOD के लिए नहीं जीन लोगों को PCOD हो PMS हो या फिर पीरिट्स में बहुत जादा क्रैंपिंग्स होता हो इरेगुलर पीरिट्स हो PCOD के वज़ह से नहीं किसी और वज़ह से भी आप लोग फ्रूट्स खाना शुरूर कीजिए दिन का एक फ्रूट कमपल सरी कीजिए और एस्पेशली बनाना हमारे इंडिया के छे सुपर फूड है उसमें से एक बनाना है बनाना इस वेरी गुड फो यॉर हेल्थ उससे आप आज हे अपने डायेट में एडि कर दीजिए बनाना की चीप्स भी खा सकते है इस अलसो वेरी हेल्दी फो यू एक बनाना पीसी ओ आप करें दीच अच कि बनाना इस आपने को जो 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 प्रोड यॉर्ट कर दीजिए बनाना हमारे शोड और आप कर दो पीसित बनाना मैं डिजिए न को जो बहां आफिक कर वा एल्पल रहेगा तो यह आपके डाइड में compulsory add कर दीजिए जो root vegetables है especially potatoes, सिर्फ potatoes से कुछ नहीं होगा आपको उसके अंदर sweet potatoes, सर्वी, सूरन जो भी सारे root vegetables से वो सारे add करने पड़ेंगे और उसके अलावा दो चीज़े आप add कर दीजिए अपने दिन में गी, एक तो एक चमच गी डिनर और लंच में compulsory कर दीजिए और soaked almonds, soaked almonds early in the morning first thing आपको लेनी चाहिए और अगर आपको headache का भी बिमारी है साथ में कि आपको migraine या कुछ रहता हो तो आप बनाना अपना दिन बनाना से शुरू कर सकते हैं So thank you for your time और please change your diet for PCOD, PCOS अगर आप भी PCOS की problem से सफर करते हैं तो आपके daily routine में meditation, yoga और ये diet changes करके देखे और gradually आपको दीरे-दीरे PCOS की problem में relief मिलेगी अगर आपको हमारा ये वीडियो helpful लगा हो तो please give a like and also share with your friends and don't forget to subscribe our YouTube channel Thank you for watching, see you in the next video करके करेने दुएने थीरे